नमस्कारोस तो सुआगर आप सभी का तिकिराच यूटूब चैनल पर तो दोस्तो आज के इस वीडियो पर मैं आपको बता हूँगा कि कैसे आप अपने Redmi 5A पर call recording problem solve कैसे कर सकते अगर दोस्तो आप call recording जो है यहाँ पर use करना चाते लेकिन आपका जो call recording का setting है वो चीज़ काम नहीं कर रहे तो कैसे आप उसको fix कर सकते आज की इस वीडियो पर मैं आपको इसकी related पर solution बताने वाला हूँ ठीक है यहाँ पर मैं आपको कुछ solutions बताऊंगा उसके सारी साथ मैं आपको setting भी बताने वाला हूँ ठीक है तो वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके bell icon को क्लिक करें यही आप online पेसा कामाना चाते है तो वीडियो description पर आपको link मिल जाएगा और उसके बाद manager पर जाना है क्योंकि कभी-कभी call setting वह काम करना बंड कर देता है ठीक है तो आपको जाना है phone service पर और for stop करके ok करना है क्योंकि आपका जो call setting है वो phone service में होते है clear data करके clear all data करके ok कर देना है उसके बार आपको बेक करना है बेक करके दोस्तों आप जो है चेक किजिए आपके डिवाइस का जो सौफेर है वो अपडेट वर्जिन का है या नहीं है ठीक है अगर अपडेट मांग रहा है तो आपको अपडेट करना होगा डिवाइस सौफेर अपडेट करने के बाद मोबा के डाइलर पर उसके बाद ट्री लाइंस पर क्लिक करें और सेटिंग पर जाए सेटिंग पर जाने के बाद दोस्तों यहां पर आपको जो सेटिंग दिखाए जा रहा है उसमें आपको जाना है कॉल रेकोर्डिंग पर उसके बाद रेकोर्ड कॉल्स ऑटमेटिक लिए ठीक है नमबर पर जाए custom list को on करें और यहाँ पर number 8 करें एड नमबर पर क्लिक करते हुए कोई भी number को select करें ठीक है उसके बाद दोस्तों आपका जो issue है वो fix हो जगा तो मेरे हिसाब से आपको all number पर set करके देखना चाहिए आपको डिक्कट नहीं होगा ठीक है तो दोस्तों यह था इसके solution उमीद करते हैं इससे आपका problem solve हो जाएगा और आज के इस वीडियो पर डोस्तों बस इतना ही ठेंक्स वाचिंग